आज हम लोग पढ़ेंगे class tenth science chapter number two acid bases and salt के बारे में। तो यह इस chapter का पांचवा वीडियो है। हमने चार वीडियो में इसके बारे में एसिड बेसिस salt के बारे में हमने पढ़ लिया, ठीक है। तो आज हम लोग इसका पांचवा वीडियो पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में हमें पढ़ना क्या है, salt के बारे में पढ़ना है। हमने ऑलरेडी एसिड और बेसिस को डिस्कस कर लिया है, तो आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे salt के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का मेरा टॉपिक है salt, यानी कि हमने एसिड और बेसिस के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो आज हम पढ़ेंगे salt के बारे में। तो चलिए देखते हैं salt क्या होता है। The compound formed by the reaction between an acid and a bases are known as salt. For example, यहाँ पे मैं एग्जाम्पल को बताएं इससे पहले मैं आपको एक बार डेफिनेशन फिर से बता दूं कि एसिड और बेस कंबाइन होके किसका फॉर्मेशन करते हैं, salt और वाटर का फॉर्मेशन करते हैं। ये चीज़ हमने पीछे पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, क्लियर। तो वही चीज़ हमें यहाँ पे देखना है कि salt का फॉर्मेशन कब होता है, किस केस में होता है। यानी कि हम बोल सकते हैं कि जब एसिड और बेसिस आपस में कंबाइन करेंगे तो वहाँ पे किसका फॉर्मेशन करेंगे, salt का। तो यही चीज़ यहाँ पे बताया गया है कि the compound formed by reaction between an acid and a bases are known as salt. यानी कि एसिड और बेसिस आपस में रिएक्शन करेंगे, रिएक्शन के बाद हमें क्या मिलेगा, salt ही मिलेगा, क्लियर। तो यहाँ पे देख सकते हैं एसिड और बेस कंबाइन होंगे तो क्या मिलेंगे, salt, और क्या मिलेंगे, वाटर मिलेगा। और हम इस पूरे होल प्रोसेस को, होल रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, न्यूट्रलाइज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी बोलते हैं, क्लियर। ये चीज़ हम पीछे पढ़ चुके हैं। तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल मेरा है कि N A O H, N A O H को हम क्या बोलते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड मेरा क्या होता है, एक बेस होता है। अगर बेस का रिएक्शन हम एच सी एल के साथ, यानी कि एच सी एल मेरा क्या है, एक एसिड है जिसको बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, यानी कि बेस और एसिड कंबाइन होंगे तो किसका फॉर्मेशन करेंगे, salt का फॉर्मेशन करेंगे, क्लियर। तो यहाँ पे क्या मिलेगा, N A O H plus H C L दोनों कंबाइन होंगे तो यहाँ पे क्या मिल रहा है, एन ए सी एल मिलेगा और क्या मिलेगा, वाटर। क्यों मिलेगा वाटर, क्योंकि हम जानते हैं कि एसिड और बेस जब भी कंबाइन करते हैं एक दूसरे के साथ रिएक्ट करेंगे तो salt और वाटर का फॉर्मेशन करते हैं, क्लियर। तो यहाँ पे salt कैसका किस कैसे मुझे मिला, किस केस में मिला, जब एसिड और बेसिस कंबाइन होंगे तब, क्लियर। तो ऐसे ही यहाँ पे मेरा सेकेंड एग्जाम्पल है एच सी एल जिसको बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड रिएक्ट करेगा किसके साथ में? N H four O H जिसको हम बोलते हैं अमोनियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अमोनियम हाइड्रोक्साइड, जो कि मेरा क्या होता है? बेस होता है। यानी कि एच सी एल एक एसिड है, N H four O H ये मेरा क्या है? बेस है। तो एच सी एल और एन एच फोर आपस में कंबाइन करेंगे, रिएक्ट करेंगे, तो रिएक्ट होने के बाद यहाँ पे मिलेगा अमोनियम क्लोराइड, यानी कि N H four C L plus water ही मिलेगा, हमें पता है वाटर मिलता है और salt भी मिलता है। तो यहाँ पे N H four C L जो होता है इसको हम बोलते हैं अमोनियम क्लोराइड, और यह मेरा क्या होता है? salt होता है। और यहाँ पे एन ए सी एल जो होता है यह भी मेरा क्या है? salt है। और एन ए सी एल को हम कॉमन salt भी बोलते हैं, नॉर्मल salt भी बोलते हैं। क्लियर? तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। एक बार हम फिर से रिपीट करते हैं, salt क्या होता है? salt ऐसे कंपाउंड होते हैं जो क्या होते हैं, जब एसिड और बेस के रिएक्शन के बाद क्या होते हैं, मुझे प्रोडक्ट के फॉर्म में मिलते हैं। क्लियर? कैसे मिलते हैं? एसिड और बेस जब आपस में कंबाइन करेंगे तो क्या मिलेगा? salt मिलेगा और क्या मिलेगा? वाटर मिलेगा। ये चीज़ हम पीछे पढ़ चुके हैं। अगर आपने पिछला वीडियो आपको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन नहीं सुनाया है तो आप वीडियो नंबर फोर पे जाइए, Part-4 पे जाइए, तो वहाँ पे आपको अच्छे से समझाया गया, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं। क्लियर? तो ये चीज़ आपको समझ में आया कि एसिड और बेस कंबाइन होंगे तो किसका फॉर्मेशन करेंगे? salt और वाटर का फॉर्मेशन करेंगे। ऐसे ही salt क्या होता है, हमें प्राप्त होता है। क्लियर? तो चलिए अब हम नेक्स्ट पार्ट पे यहाँ पे चलते हैं, हमें वहाँ पे क्या पढ़ना है, ठीक है। तो हम देखेंगे यहाँ पे हमें और एक एग्जांपल अगर हम देखें, यहाँ पे दिया गया है C S three O O H plus N A O H, यानी कि एसिटिक एसिड, यानी कि C S three C O O H को हम क्या बोलते हैं? एसिटिक एसिड बोलते हैं, प्लस एन ए ओ एच एक मेरा क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस होता है, और ये मेरा क्या होता है? एसिड होता है। अगर यहाँ पे कंबाइन होंगे C S three C O O N A plus water का फॉर्मेशन करेंगे, और ये जो C S three C O O N A होता है इसको हम बोलते हैं सोडियम एसीटेट। क्या बोलते हैं? सोडियम एसीटेट बोलते हैं। और ये मेरा क्या होता है? salt होता है। क्या होता है? salt होता है। क्लियर? तो ऐसे salt का फॉर्मेशन होता है। नीचे राइट किया गया है salt और आयनिक कंपाउंड, यानी कि हम बोल सकते हैं salt क्या होता है? एक आयनिक कंपाउंड होता है। अगर हम salt को क्या करते हैं, वाटर में डिजोल्व करते हैं तो वहाँ पे हमें आयन के फॉर्म में मिलता है। क्लियर? पॉजिटिव और निगेटिव आयन मिलते हैं, which contains positive charge cation and negatively charge anion. During salt formation cation is coming from bases and anion is coming from acid. यानी कि यहाँ पे जो salt का फॉर्मेशन होता है, केटायन क्या करता है, बेसिस के पास आता है, और एनायन क्या होता है, एसिड के पास जाता है। यानी कि सीधा बोल रहा है यहाँ पे फंडामेंटल इसका क्या बन रहा है कि एसिड और बेस जब एक दूसरे के साथ क्या होंगे, कंबाइंड होंगे, तो किसका फॉर्मेशन करेंगे, salt का फॉर्मेशन करेंगे। और किसका फॉर्मेशन करेंगे, वाटर का फॉर्मेशन करेंगे। क्लियर? तो ये मेरा क्या था, salt की डिफिनीशन थी डिटेल में, तो आप इसको राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट मेरा है classification of salt. क्या है मेरा? Classification of salt. तो हमें यहाँ पे पढ़ना है, classification of salt को पढ़ना है कि क्या होता है। Based on nature this salt have been classified into different types, यानी कि यहाँ पे आपके फोर टाइप या फिफ्थ टाइप के आपके जो क्लासी क्लासीफाइड किए गए हैं salt को, उसको हमें यहाँ पे पढ़ना है। क्लियर? तो चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पे, वहाँ पे हम आपको समझाएंगे कि कितने टाइप्स के क्या होते हैं salt होते हैं, उसको उसके बारे में हमें भी यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ना है। क्लियर? अभी मैंने पिछले पेज पे पढ़ा कि classification of salt, यानी कि हमने वहाँ पे क्लासीफाइड किया salt को, तो अब हम यहाँ पे उसकी टाइप्स को पढ़ेंगे कि कितने पार्ट्स में इसको क्लासीफाइड किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। देखिए फर्स्ट उसका होता है classification of salt का, फर्स्ट नंबर होता है Normal salt. यहाँ पे हम राइट कर सकते हैं मेरा क्या है, फर्स्ट है, ठीक है। यानी फर्स्ट क्या होगा, Normal salt. Normal salt normal salt का फॉर्मेशन कैसे होगा, सिंपली हम समझते हैं कि जो salt का फॉर्मेशन होता है वह क्या होता है, एसिड और बेस के कंबाइन होने से होता है। क्लियर? एसिड और बेस के कंबाइन होने से होता है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि एसिड जैसे मेरा कुछ भी होता है, कोई भी एसिड ले लें, HCl ले लें, अगर HCl में से H plus ion completely replace हो जाता है, क्या होता है, HCl में से अगर H plus ion completely क्या हो जाए, रिप्लेस हो जाए, तो उस प्रकार के बने salt को हम क्या बोलेंगे, Normal salt बोलेंगे। एक बार हम यहाँ से डिफिनीशन को समझते हैं, फिर समझ में आ जाएगा। These salt are formed by the complete replacement of hydrogen in acid by other metal cations from the bases. यानी कि यहाँ पे बोल रहा है कि अगर एसिड में से कंप्लीटली रिप्लेसमेंट हो जाए किसका, हाइड्रोजन का हो जाए, तो जो उसके बाद जो मेरा salt बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे, Normal salt बोलेंगे। फॉर एग्जांपल हम देखते हैं यहाँ पे, ये मेरा एग्जांपल दिया गया है। एग्जांपल में हम देखेंगे कि NaCl is normal salt formed by the reaction of HCl with NaOH। यानी कि यहाँ पे दिया गया है HCl मेरा एसिड है, उसके बाद NaOH मेरा क्या है, बेस है। अगर यहाँ पे ध्यान दें कि यहाँ पे जो बोला गया है H HCl में से अगर H plus ion, H plus ion क्या हो जाए, कंप्लीटली रिमूव हो जाए HCl में से, क्या हो जाए, कंप्लीटली रिमूव हो जाए, और यहाँ से Cl क्या हो जाएगा, इस सोडियम के साथ यानी इस मेटल के साथ क्या हो जाएगा, मेटल कैटायन के साथ क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो इस प्रकार के बने salt को हम क्या बोलते हैं, NaCl, यानी कि यहाँ पे बनेगा, इस NaCl को हम क्या बोलेंगे, Normal salt बोलेंगे। क्लियर? एक बार फिर से रिपीट कर रहे हैं कि यदि एसिड में से H plus ion का कंप्लीट विस्थापन हो जाए, कंप्लीट रिप्लेसमेंट हो जाए, तो उस प्रकार से बने salt को हम क्या बोलते हैं? Normal salt बोलते हैं। क्लियर? ध्यान देना कि H plus ion का क्या हो रहा है? रिप्लेसमेंट हो रहा है। क्लियर? किसका हो रहा है? H plus ion का कंप्लीटली रिप्लेसमेंट हो रहा है। क्लियर? H plus ion का कंप्लीटली रिप्लेसमेंट होगा तो हम उसको बोलेंगे Normal salt बोलेंगे। क्लियर? तो ये मेरा था Normal salt. सेकंड मेरा है Acidic salt. तो Acidic salt क्या होता है उसके बारे में पढ़ लेते हैं। ध्यान दें, Acidic salt क्या होता है मेरा कि salt which are formed by the partial replacement of hydrogen atoms of acids are called as acidic salt. यानी कि फर्स्ट मेरा था Normal salt और यहाँ पे उसका सेकेंड टाइप से क्या Acidic salt है। सेकेंड टाइप से किसका? Acidic salt है। Classification of salt का क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि ऐसा salt जिसमें से एसिड में से अगर H plus ion का पार्शियल रिप्लेसमेंट हो रहा है, किसका पार्शियल रिप्लेसमेंट हो रहा है, पार्शियल मतलब आंशिक रूप से, यानी कंप्लीटली रिप्लेसमेंट नहीं होगा, तो उस प्रकार के उस टाइप्स के बने salt को हम क्या बोलेंगे? नॉर्मल सॉरी Acidic salt बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Acidic salt बोलेंगे। क्लियर? ये मेरा सेकेंड टाइप्स का salt है Acidic salt. क्या होता है? ऐसे salt जिसमें H plus ion का क्या होता है? पार्शियली रिप्लेसमेंट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? Acidic salt बोलते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देख लेते हैं, N A H S O four is formed by when partial replacement of hydrogen atoms by the sodium atoms of bases. यानी कि यहाँ पे अगर H two S O four यानी सल्फ्यूरिक एसिड है, उसका रिएक्शन बेसिस के साथ कराया जाएगा, एन ए ओ एच के साथ कराया जाएगा, तो यहाँ पे बनेगा सोडियम बाइसल्फेट। क्या बनेगा? Sodium bisulphate. Clear? यह सोडियम बाइसल्फेट में अगर हम ध्यान दें कि यहाँ पे H plus कितना है, एक ही है, और जबकि यहाँ पे H कितना है, दो H है, कितना H है, टू H है, तो यहाँ पे H plus ion salt में कितना है, वन ही आया, यानी कि यहाँ पे एक one H plus ion present है, यह कंप्लीटली क्या रिप्लेस नहीं हुआ है। लेकिन अगर हम इसमें देखें Normal salt में, तो यहाँ पे हम जो सोडियम क्लोराइड था इसमें कोई भी H plus ion नहीं था, इसलिए हम इसको Normal salt बोलेंगे। यहाँ पे कंप्लीटली रिमूव हो जा रहा है एच सी एल में से, यहाँ क्लियर, यहाँ पे कंप्लीटली रिमूव हुआ। लेकिन यहाँ पे अगर देख रहे हैं एसिड में से पार्शियल हाइड्रोजन क्या है यहाँ पे प्रेजेंट है, यानी कि यहाँ पे इसका कंप्लीटली रिप्लेसमेंट नहीं हुआ, यानी कि यहाँ पे N A H S O four sodium bisulphate, और यहाँ पे हमें क्या मिलता है, वाटर मिलता ही है। क्लियर? यानी कि इस salt में H plus ion एक प्रेजेंट है, इसलिए यहाँ अगर यहाँ पे एक H plus ion present होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, Acidic salt बोलेंगे। Clear? I hope understood you.
तो ओके, फिर अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, वहाँ पे फिर Basic salt के बारे में डिस्कस करना है, डबल salt के बारे में डिस्कस करना है और Complex salt के बारे में डिस्कस करना है। क्लियर? तो चलिए नेक्स्ट पेज पे। तो हमने दो salt के बारे में, टाइप्स ऑफ टू salt के बारे में हमने पढ़ लिया है, एक Normal salt और एक बेस Acidic salt। अब हमारा है Basic salt, ये थ्री टाइप्स का salt है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Salt which are formed by the partial replacement of hydroxyl group are called basic salt. यानी कि Basic salt क्या होता है कि जैसे हमने Acidic salt पढ़ा, Acidic salt में मेरा क्या था, रिप्लेसमेंट हो रहा था लेकिन पार्शियली हो रहा था, और Normal salt में क्या हो रहा था, कम्प्लीटली हो रहा था। ऐसे ही यहाँ पे Basic salt जो होता है इसमें जो रिप्लेसमेंट होगा हाइड्रोक्सिल ग्रुप का, किसका, हाइड्रोक्सिल ग्रुप का। हाइड्रोक्सिल ग्रुप का मीन मतलब कि यहाँ पे जैसे हमने बेसिस में पढ़ा था, बेसिस क्या करते हैं, ओ एच माइनस आयन देते हैं वाटर के प्रेजेंस में, या उसको बोलते हैं हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। वैसे उसी का नाम क्या होता है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है। जो ओ एच होता है उसी को क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्सिल ग्रुप बोलते हैं। तो यहाँ पे जो Basic salt होता है इसमें क्या होगा, पार्शियली रिप्लेसमेंट होगा किसका, हाइड्रोक्सिल ग्रुप का। और क्या फॉर्म करेंगे, एक salt का फॉर्मेशन करेंगे और एक वाटर का, क्योंकि हम जानते हैं एसिड और बेस कंबाइन होंगे तो किसका फॉर्मेशन करेंगे, salt और वाटर का फॉर्मेशन। और इस टाइप में जो अगर पार्शियली हाइड्रोक्सिल ग्रुप रिप्लेस होगा, इस कंडीशन में यहाँ पे कौन सा salt प्रोड्यूस होगा, Basic salt। फॉर एग्जांपल देख लेते हैं कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या इसको C A O H C L, calcium hypochlorite is formed by the partial replacement of hydrox hydroxide group from a calcium hydroxide by chloride ions of acid. यानी कि यहाँ पे ये एग्जांपल होगा calcium hydroxide C A O H का whole twice plus H C L, यानी कि यहाँ पे एक एसिड है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक बेस है, दोनों कंबाइन करेंगे तो यहाँ पे बनाएँगे कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, यहाँ पे क्या बनाएँगे कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, और यहाँ पे वाटर का फॉर्मेशन करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम देख सकते हैं यहाँ पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो है यानी कि टू है, ओ एच कितना है टू है, ओ एच का होल ट्वाइस है। लेकिन यहाँ पे अगर देखिए यहाँ पे कितना है, ओ एच एक ही आया, यानी कि कम्प्लीटली रिप्लेसमेंट नहीं हुआ है, कम्प्लीटली रिप्लेसमेंट नहीं हुआ है, यानी कि यहाँ पे रिप्लेसमेंट हुआ है यानी कि पार्शियली हुआ, यानी कि यहाँ पे एक ग्रुप क्या है प्रेजेंट है। तो इस salt को हम क्या बोलेंगे, Basic salt बोलेंगे। क्लियर। अब मेरा नेक्स्ट salt है डबल salt। क्या होता है डबल salt, चलिए देखते हैं। Salt that are formed by the mixing of two simple salt which are obtained crystallization. यानी कि यहाँ पे इसका मतलब ये है कि डबल salt क्या होता है, डबल salt जो होता है दो सिंपल salt का क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है। क्या होता है, टू सिंपल salt क्या होता है, मिक्स होते हैं। और जब टू सिंपल salt मिक्स होके क्या बनाएँगे, एक डबल salt का फॉर्मेशन करेंगे। क्लियर। और यह ऑब्टेन्ड क्रिस्टलाइजेशन यानी कि क्रिस्टल, क्रिस्टल के फॉर्म में होते हैं।
तो चलिए देखते हैं, इसका एक एग्जाम्पल बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल होता है, potash alum K two S O four A L two S O four का whole thrice into twenty four H two O. बहुत ही ये इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल है, आपके बोर्ड पेपर में पूछा जा सकता है कि पोटास एलम का फार्मूला क्या होता है। तो आपको ये फार्मूला याद करना पड़ेगा। क्या होता है formula? K two S O four A L two S O four का whole thrice into twenty four H two O. तो पोटास एलम के नाम से भी पूछा जाता है कभी-कभी एग्जाम में, या बोल देते हैं पोटेशियम एल्युमिनियम सल्फेट। इसी का नाम क्या होता है? पोटेशियम एल्युमिनियम सल्फेट। आप राइट कर सकते हैं पोटास एलम का क्या नाम होता है, दूसरा नाम पोटेशियम एल्युमिनियम सल्फेट। क्लियर। तो ये मेरा हुआ था डबल salt हुआ। डबल salt क्या होता है? टू सिंपल salt से क्या होता है, ऑब्टेन होते हैं। टू सिंपल salt अगर मिक्स कर दिया जाए तो वहाँ पे क्या होगा, एक डबल salt का फॉर्मेशन होगा। क्लियर। सिंपल salt हमने समझा, जो नॉर्मल salt होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, सिंपल salt बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Simple salt. तो चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं लास्ट salt के बारे में, Complex salt. क्या होता है Complex salt, इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं हम लोग। तो the salt which contains different types of metal atoms which on hydrolysis produces complex ion along with simple ions and called complex salt. यानी कि इसका बोलने का मतलब यहाँ पे ये है कि टू नॉर्मल salt कंबाइन होंगे और वहाँ से क्या होगा, जो हाइड्रोलिसिस होगी, जो आयोनाइजेशन होगा वह क्या होगा, वहाँ पे टू टाइप्स के salt आपके फार्म फॉर्मेशन में आएंगे। फर्स्ट होगा एक सिंपल salt होगा और एक होगा Complex salt होगा। क्लियर। यानी कि टू सिंपल salt कंबाइन होके वहाँ पे क्या बनाएंगे, एक सिंपलेस्ट salt बनाएंगे और एक क्या बनाएंगे, Complex salt बनाएंगे। तो, तो यहाँ पे हम इसका एग्जांपल देख लेते हैं। ए जी एन एस थ्री का whole twice C L and gives arrow है, यानी कि यहाँ पे रिएक्शन हुआ, रिएक्शन होने के बाद यह ब्रेकडाउन हुआ, आयोनाइज हुआ, ए जी एन एस थ्री का whole twice plus and plus C L minus ion में। तो यहाँ पे इसका नाम क्या होता है, ए जी एन एस थ्री का होल ट्वाइस सी एल का नाम होता है diammine silver first chloride, diammine silver first chloride. Clear. और यहाँ पे उसका आयन है, डायमीन सिल्वर क्लोराइड का क्या है, आयन है, और यहाँ पे एक क्लोरीन आयन है। क्लियर। तो ये मेरा क्या था, Complex salt. यहाँ पे क्या हुआ है कि टू डिफरेंट नॉर्मल salt क्या होंगे, कंबाइन होंगे। कंबाइन होने के बाद क्या करेंगे, वो प्रोड्यूस होंगे, यानी कि ब्रेक डाउन होंगे किसमें किसमें, सिंपलेस्ट salt में और किसमें, Complex salt में। और इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इसी salt को हम क्या बोलते हैं, Complex salt बोलते हैं। क्लियर। तो ये मेरा वीडियो यहीं पे समाप्त होगा, लेकिन हम नेक्स्ट वीडियो में इसका, इस chapter का लास्ट वीडियो होगा, पार्ट सिक्स होगा, उसमें हम आपको बताएंगे our daily life में हम जो Bases का यूज करते हैं उसका फॉर्मेशन कैसे होता है लेबोरेटरी में। क्लियर। तो हम वो चीज़ उसमें पढ़ेंगे। तो सिक्स पार्ट आप ज़रूर से ज़रूर देखें, उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और वहाँ पे बोर्ड से आने वाले बहुत से क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं। तो ठीक है, thank you, all the best.